हेलो दोस्तों, आज है 3 अगस्त और 3 अगस्त के Current Affairs के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसकी पीडीएफ आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, मुस्लिम महिला अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? मुस्लिम वुमेन राइट्स डे, तो यह दिवस मनाया जाता है 1 अगस्त को। और 1 अगस्त को ही इस दिवस को क्यों मनाया जाता है इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, 2019 में देखो क्या हुआ था। 2019 में केंद्र सरकार के द्वारा एक कानून बनाया गया था और उसके अनुसार क्या था, उसके अनुसार जो ये जो 3 तलाक है ये वाली जो परंपरा थी वो बंद कर दी गई थी केंद्र सरकार के द्वारा। और ये जो नियम है यह 1 अगस्त से लागू कर दिया गया था। तो इसी की वजह से ही 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया जाता है। जैसे यह नियम 2019 में लागू किया गया था, तो 2019 के बाद में 2020, 2021, तो इस तरह से इस साल इसकी दूसरी वर्षगांठ मनाई जा रही है। इसकी दूसरी वर्षगांठ इसकी मनाई जा रही है। किस भारतीय महिला शटलर ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है? तो टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक किसके द्वारा जीता गया है? तो यह जीता गया है पीवी सिंधु के द्वारा। ये भारतीय शटलर है। देखो, शटलर का मतलब होता है या तो जो बैडमिंटन खेलते हैं या जो टेनिस खेलते हैं, या तो टेनिस प्लेयर होते हैं या बैडमिंटन प्लेयर होते हैं। तो बैडमिंटन में तो इस तरह की जो, इस तरह की जो वो होती है जिसको हम चिड़ी बोलते हैं हिंदी में, और जो टेनिस होता है, टेनिस में क्या होता है, टेनिस में बॉल होती है। तो इसमें इन दोनों में इतना ही अंतर होता है। और जो टेनिस प्लेयर होते हैं या जो बैडमिंटन प्लेयर होते हैं उनको ही हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं शटलर। तो पीवी सिंधु ने कांस्य पदक जीता है, यानी ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इन्होंने 2016 वाले ओलंपिक में भी रजत पदक जीता था। 2016 में जो ओलंपिक हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? वह हुआ था रियो ब्राज़ील के अंदर, रियो ब्राज़ील के अंदर, और उसमें इन्होंने रजत पदक जीता था। तो इन्होंने 2016 और उसके बाद 2020, तो इस तरह से इन्होंने दो लगातार ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। और ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय महिला बन गई हैं। यह बन गई हैं पहली भारतीय महिला। लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? लेखा महानियंत्रक, तो लेखा महानियंत्रक बने हैं दीपक दास। तो ये जो लेखा महानियंत्रक होते हैं इनको हम इंग्लिश में बोलते हैं कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, या शॉर्ट फॉर्म में हम बोलेंगे CGA, controller general of accounts. तो ये बने हैं दीपक दास और ये जो हैं ये 25वें अधिकारी बने हैं। ये सीजीए के रूप में 25वें अधिकारी बने हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पेरू के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इसके नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं गुइडो बेलिडो। गुइडो बेलिडो। और ये जो पेरू है ये किस महाद्वीप का देश है? यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का देश है। तो चलिए हम पेरू के बारे में जान लेते हैं। देखिए इसकी राजधानी क्या है? पेरू की राजधानी है लीमा, यहाँ की मुद्रा है सोल और यहाँ के राष्ट्रपति हैं पेड्रो कैस्टिलो। मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ। यह है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप और यहाँ पर पेरू कहाँ पर स्थित है आप यहाँ पर देख सकते हो। ये है पेरू और यह किसके साथ में अपनी सीमा साझा करता है? यह इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील, उसके बाद यह बोलीविया और ये यहाँ पर नीचे की तरफ चिली। तो ये इन देशों के साथ में अपनी सीमा साझा करता है और यहाँ पर इधर की तरफ पश्चिम में यह प्रशांत महासागर के साथ में भी अपनी सीमा साझा करता है। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ हंड्रेड परसेंट टीकाकरण यानी हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन प्राप्त करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? तो भारत का पहला शहर है भुवनेश्वर, जो उड़ीसा राज्य में है और भुवनेश्वर में जितने भी लोग हैं उन सभी ने अपना वैक्सीनेशन करा लिया है। तो ये जो भुवनेश्वर है यह क्या है? यह उड़ीसा राज्य की राजधानी है। यह उड़ीसा की राजधानी है और इसको हम मंदिर शहर के नाम से भी जानते हैं, मंदिर शहर। उस देश का नाम बताइए जो अगस्त 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता करेगा। तो केवल और केवल जो भारत है वह यूएनएससी, यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल इसकी अध्यक्षता करेगा केवल और केवल अगस्त 2021 के लिए, यानी केवल और केवल एक महीने के लिए ही भारत यूएनएससी की अध्यक्षता करने वाला है। तो जैसे इसकी अध्यक्षता की जाएगी तो इसमें अध्यक्षता कौन करने वाला है? जैसे भारत का कोई ना कोई तो इसमें व्यक्ति होगा, तो इसमें भारत की तरफ से अध्यक्षता कौन करेंगे? टी एस त्रिमूर्ति। जैसे अगर हम यूएन की बात करें, यूएन में कितने देश हैं? यूएन में एक सौ तिरानवे देश हैं। तो एक सौ तिरानवे जो देश हैं ये यूएन, जो यूएन की महासभा है, जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है, वो उसमें बैठते होंगे। तो इन एक सौ तिरानवे में भारत की तरफ से कौन बैठता है? तो इसमें भारत की तरफ से बैठते हैं टी एस त्रिमूर्ति, ये भारत की तरफ से उसमें बैठते हैं। तो चलिए अब हम किसके बारे में जान लेते हैं? अब हम यूएनएससी के बारे में जान लेते हैं, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। तो सबसे पहले हम यूएन के बारे में जानेंगे। तो जो संयुक्त राष्ट्र है इसका जो मुख्यालय है वो न्यूयॉर्क में स्थित है और इसके जो महासचिव हैं वो कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। और इसके सदस्य कितने हैं? इसके सदस्य हैं एक सौ तिरानवे।
और अगर हम बात करें यूएनएससी के, ये जो संयुक्त राष्ट्र है इसके छः अंग हैं। इसके कितने अंग हैं? इसके छः अंग हैं। और छः अंग कौन कौन से हैं? इसके छः अंग हैं। आप यहाँ पर देखिए, जनरल असेंबली यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा, दूसरा है सिक्योरिटी काउंसिल जिसके बारे में अभी हम जानने वाले हैं, और आप इसके बारे में और याद रखिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो ये तीन काफ़ी मुख्य हैं। तो चलिए अब हम किसके बारे में जान लेते हैं, अब हम सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में जान लेते हैं। देखिए, इसके पाँच स्थायी सदस्य होते हैं और दस इसके अस्थायी सदस्य होते हैं। ये जो पांच स्थायी सदस्य होते हैं इनका चयन नहीं किया जाता, ये हमेशा ही फिक्स होते हैं। यानी ये जो संयुक्त राज्य अमेरिका है या यूनाइटेड किंगडम है या रूस है या चीन है या फ्रांस है, ये हमेशा ही इसके सदस्य बने रहते हैं। लेकिन ये जो दस सदस्य होते हैं इनका चुनाव किया जाता है। नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसको चुना गया है? तो भारतीय नौसेना में उप प्रमुख कौन बने हैं? तो इसके उप प्रमुख बने हैं एस एन घोरमड़े, भारतीय नौसेना के उप प्रमुख। तो इन्होंने किसका स्थान लिया है? इन्होंने जी अशोक कुमार का स्थान लिया है, जो 31 जुलाई 2021 में सेवानिवृत्त यानी रिटायर होने वाले हैं। चलिए भारतीय नौसेना के बारे में जान लेते हैं। तो भारतीय नौसेना की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 में हुई थी। और वर्तमान में इसके प्रमुख कौन है? भारतीय नौसेना के प्रमुख हैं करमवीर सिंह। साइरस पूनावाला को किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो ये हैं साइरस पूनावाला, जिनको लोकमान्य तिलक पुरस्कार दिया जाएगा। और ये जो पुरस्कार है यह इनको 13 अगस्त को दिया जाएगा, 13 अगस्त को। सामान्यतः यह पुरस्कार 1 अगस्त को दिया जाता है, क्योंकि 1 अगस्त को हुआ क्या था? 1 अगस्त को लोकमान्य तिलक की पुण्यतिथि है, मतलब इनकी मृत्यु 1 अगस्त को हुई थी। और चलिए इसके बारे में अन्य बातें जान लेते हैं। ये जो साइरस पूनावाला हैं काफ़ी प्रचलित व्यक्ति हैं। आप यहाँ पर देखिए, ये एक कंपनी है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, और इसके द्वारा जो आप वैक्सीन का नाम सुनते हैं कोविशील्ड, तो इस कंपनी के द्वारा ही कोविशील्ड वैक्सीन का निर्माण किया गया है। और इस कंपनी के मालिक कौन है? इस कंपनी के मालिक हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं साइरस पूनावाला। तो इस कंपनी के मालिक हैं साइरस पूनावाला, और इसी कंपनी के द्वारा कोविशील्ड का निर्माण किया गया है। और इसी की वजह से ही, कोविशील्ड के निर्माण की वजह से ही इनको लोकमान्य तिलक पुरस्कार से नवाजा जाएगा। और अगर हम सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की बात करें तो इसके सीईओ कौन है? अदार पूनावाला, जो इन्हीं के ही बेटे हैं। जैसे इनका नाम क्या है? साइरस एस पूनावाला, तो इनके बेटे कौन है? अदार पूनावाला।
हाल ही में श्रीलंका के किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो जो श्रीलंका की क्रिकेटर इनका नाम क्या है? इसुरु उदाना। इसुरु उदाना। चलिए अब हम श्रीलंका के बारे में जान लेते हैं। श्रीलंका की राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे और इसकी मुद्रा है श्रीलंकाई रुपया। और यहाँ की संसद का नाम क्या है? यहाँ की संसद को हम बोलते हैं पार्लियामेंट। जो भारत की संसद है उसको भी हम पार्लियामेंट ही बोलते हैं, लेकिन किसी किसी देश का जो संसद का नाम होता है वो अलग होता है। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? गोतबया राजपक्षे। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? महिंद्रा राजपक्षे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये हैं गोतबया और ये हैं महिंद्रा। ये दोनों ये दोनों भाई ही हैं। हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? तो ये इस तरह की कार रेसिंग है और इसको जीता गया है स्टेबेन ओकोन के द्वारा, स्टेबेन ओकोन के द्वारा। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? इसका आयोजन जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है, इसका आयोजन हंगरी में किया गया है। जी ट्वेंटी संस्कृत मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस देश ने की है? तो जो जी ट्वेंटी के संस्कृत मंत्री हैं उसकी जो बैठक हुई है उसकी मेज़बानी की गई है इटली के द्वारा। और इसमें भारत की तरफ से किसने भाग लिया है? आप यहाँ पर देख सकते हो, जो संस्कृत मंत्री हैं उन्होंने इसमें भाग लिया है। और जो भारत के संस्कृत मंत्री हैं उनका नाम क्या है? मीनाक्षी लेखी। इन्होंने इसमें भाग लिया है और इसकी जो मेज़बानी है वो इटली के द्वारा की गई है। ये जो मीनाक्षी लेखी हैं ये राज्य मंत्री हैं, ये केंद्रीय मंत्री नहीं हैं। चलिए जी ट्वेंटी देशों के बारे में जान लेते हैं। तो जी ट्वेंटी इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? मारियो द्रागी। और इसमें उन्नीस देश हैं और एक है यूरोपीय संघ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसमें कौन-कौन से देश आते हैं। चलिए इटली के बारे में जान लेते हैं। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है रोम। यहाँ की मुद्रा है यूरो और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं एनरिको लेटा। अगर हम इटली की लोकेशन की बात करें तो इटली यूरोप महाद्वीप का देश है और आप यहाँ पर देख सकते हो यह है भूमध्य सागर और भूमध्य सागर के ऊपर ही यह है इटली। यहाँ से यहाँ तक ये सब क्या है? इटली है। और इस वाले डायग्राम में आप साफ-साफ देख सकते हो यह है इटली यहाँ से यहाँ तक। और यहाँ पर ये जो नीचे वाला हिस्सा आपको नज़र आ रहा है, ये जो सिसिली है, ये भी इटली का ही पार्ट है। ये इटली का एक, यह इटली का एक द्वीप है।
विश्व स्तनपान सप्ताह 2021 कब मनाया गया है? विश्व स्तनपान सप्ताह 2021 तो यह मनाया गया है एक से लेकर के सात अगस्त के बीच में। तो यह एक अगस्त से लेकर के सात अगस्त के बीच में मनाया जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य ये होता है कि जो माताएं हैं वो अपने शिशुओं को स्तनपान कराएं। और जो इस साल की जो थीम है उसको देख लेते हैं। इस साल की थीम है protect breast feeding a shared responsibility. तो ये इस साल की थीम है। इसका मतलब क्या है कि हमें प्रोटेक्ट करना है ब्रेस्ट फीडिंग को, यानी स्तनपान की हमें रक्षा करनी है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।